नमस्कार दोस्तों, आज हमारे साथ मुंबई से जाने माने पत्रकार, लेखक, चिंतक, मनीषी, बहुत ही वेल नोन फेस Bhau Torsekar जुड़े हुए हैं। भाऊ, आपका बहुत स्वागत है। भाऊ, आज हम Congress पर बातचीत करने वाले हैं।
जरूर।
कई तरह की बातें सामने आती हैं और सबसे अहम बात ये है, पिछले दिनों आपने भी अपने मराठी चैनल पर इस विषय पर बातचीत की थी, तो हमने सोचा कि जो हमारे हिंदी के दर्शक हैं उन तक भी आपके ये विचार पहुंचने चाहिए। ये जो गांधी नेहरू फैमिली है, ये दस जनपथ है, ये Congress से अपना वर्चस्व छोड़ क्यों नहीं रहा है?
नहीं, एक अभी तो एक सब लोगों ने मान लिया है कि ये ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है, ये तो अभी मानते हैं, इनके समर्थक भी मानते हैं, जो पत्रकार है, विश्लेषक है, एनालिस्ट है, वो भी मानते हैं कि गांधी फैमिली छोड़कर Congress चल ही नहीं सकती। इसका मतलब एक एक फैमिली की पार्टी है, जैसी लालू की फैमिली पार्टी है, मुलायम की फैमिली पार्टी है, वैसे ये फैमिली पार्टी है। ये तो उनके समर्थक भी अब मान लेते हैं, उसमें कोई दो राय बची नहीं। पहले तो बोलते थे ये क्या बात कर रहे हैं, ये सब गलत तुम एक्यूज करते हो, आरोप करते हो, लेकिन अब वो सब मानते हैं। लेकिन उसमें से जो बेसिक फर्क है वो नहीं मानते। वो बेसिक फर्क ये है कि ये प्राइवेट लिमिटेड कंपनी ऐसा नहीं, वो मालकी, उसकी मालकी फैमिली के पास है, वैसी पार्टी है। अगर आपको, मैं आपको एक बात बता दूं, मुझे याद है कि पच्चीस साल, करीब पच्चीस साल पहले की बात है, पच्चीस बाईस साल पहले की, तो हमारे यहाँ I T यानी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का बहुत बड़ा माहौल बना, दुनिया भर में हमारा नाम हो गया इंडिया का। तो उसमें से जीरो से शुरू हो गई इंफोसिस कंपनी जो थी नारायण मूर्ति की, उसका बोलबाला हो गया था। तो फिर हर जगह नारायण मूर्ति, नारायण मूर्ति, नारायण मूर्ति चलता था। तो बरखा दत्त ने एन डी टी वी के लिए उनका इंटरव्यू लिया था और पूछा था कि आप प्राइम मिनिस्टर क्यों नहीं बनेंगे, आप एक इतनी बड़ी कंपनी बना के चला रहे, हजारों आज लाख से भी ज्यादा उधर एम्प्लॉइज है, आप इतनी सक्सेसफुली चला रहे। तो नारायण मूर्ति ने जो जवाब दिया था वो बहुत महत्वपूर्ण था। वो बोले, I will be disaster, मैं तो संकट बन जाऊंगा, प्राइम मिनिस्टर बनूंगा। तो बरखा दत्त हैरान हो गए, परेशान हो गए, ऐसे क्यों बोल रहे हैं, आप तो सक्सेसफुल हो। तो उन्होंने एक जवाब दिया था कि मेरे लिए एक आसान बात है कंपनी चलाने के लिए, क्योंकि तीन लाख से ज्यादा एम्प्लॉय है हमारे कंपनी में, लेकिन उसमें से एक भी ऐसा एम्प्लॉय नहीं है कि जो मेरे पसंद का नहीं।
जी।
हर एम्प्लॉय मेरे पसंद का है।
हम्म हम्म।
और वाजपेयी देश के प्राइम मिनिस्टर है और सेंट्रल गवर्नमेंट में कम से कम पैंतीस चालीस लाख एम्प्लॉइज है, लेकिन उनमें से एक भी वाजपेयी के पसंद का नहीं है, तो कैसे चलाएंगे गवर्नमेंट?
<laughs>
तो गवर्नमेंट चलाने का मतलब जो है वो हम एनालिस्ट नहीं जानते, वो वो जानते थे। वो बोले अगर मैं हो जाऊंगा तो सत्यानाश हो जाएगा।
जी।
तो उस ढंग से जो हमारे विश्वास में भी नहीं है, हमने चुने भी नहीं है, उन पर जिम्मेदारी डाल के गवर्नमेंट चलाना जो होता है, तो ये बात यहाँ भी होती है कि वो क्यों चला सकते हैं।
हम्म हम्म। जी जी जी।
sonia gandhi या rahul gandhi जो पार्टी चला रहे वो उनके पसंद की है, उसमें डेमोक्रेसी हो ही नहीं सकती। नारायण मूर्ति जो बोल रहे थे कि मैं कंपनी चलाता हूं तो उसमें डेमोक्रेसी नहीं है कि मैं लायक हूं, मैं हूं, नहीं नहीं तू निकल जा, मेरे ढंग से अगर तू काम नहीं करेगा तो तू निकल जा। Congress उसी ढंग से चलाई जाती है। देखिए तेईस लोग थे जिन्होंने खत लिखा था, तो उसका मतलब पॉलिटिकल एनालिस्ट नहीं समझ पा रहे। वो बोल रहे हैं, नारायण मूर्ति को कोई एम्प्लॉय बोल रहा है कि इस ढंग से कंपनी नहीं चलाएगी।
जी।
अब इसकी तो बात छोड़ो, वो कोई साइरस मिस्त्री जो टाटा ग्रुप का चेयरमैन बना था, उसको क्यों हटाया गया? वो तो रतन टाटा की सुनता नहीं था। तो कंपनी का मतलब अगर नहीं समझेंगे तो हाँ ठीक है, कंपनी जैसे प्राइवेट लिमिटेड चल रहे थे, खाली नाम नहीं, उसका मतलब समझना जरूरी होता है।
जी जी।
अच्छा, कंपनी हमारी है, हम डुबाएंगे चलाएंगे, तुमको मतलब क्या है? तुमको पगार मिल रही है, तनख्वाह मिल रही है, तो खुश रहो ना उसमें। तुम उसके पॉलिसी मैटर में ना नाक क्यों डालते हो, हाथ क्यों डालते हो? तो ये जो खत था, ये खत से क्या सामने आ गया है उस पर चर्चा ही नहीं हुई।
जी।
और अगर वो कंपनी डुबा रहे, पार्टी डुबा रहे, तो उसका मतलब क्या है? इसलिए मैंने उसकी तुलना मुंबई जो टेक्सटाइल मिल का बड़ा स्ट्राइक हुआ था अड़तीस साल पहले,
जी।
तो उस वक्त जो हालत थे, तो वो तो ये पूरा मिल वर्कर्स, मिल के जो धंधा था वो तो डूबने वाला था
जी।
और मालिक को डुबाना चाहते थे। तो क्यों डुबाना चाहते थे?
क्योंकि वो जो मिल की जमीन थी वो उस वक्त का फोर्ट एरिया, जो जिसको असल में मुंबई बोलते थे, वो फोर्ट एरिया, उसके बाहर का जो देहाती एरिया था दो सौ साल पहले, डेढ़ सौ साल पहले, वो जमीनें गवर्नमेंट ने इन मिल को दे दी थी।
जी जी।
वो जमीन तो गवर्नमेंट की थी, अब जाके वो तो प्राइम लैंड बन गई है। तो वो जो जमीन है वो सोने की खान है, खदान है वो सोने की, तो उनको वो जमीन बेचनी थी। बाकी ऊपर वाली मिल तो भंगार में दो रुपए में बेच दो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जमीन को कीमत थी। इसलिए मिल अगर बंद होती है तो उनको वो चाहिए था, क्योंकि उनको तो प्राइम लैंड बेचनी थी। तो उन्होंने अपना धंधा डुबाया, लेकिन मालकी नहीं छोड़ी।
भाऊ, आप बहुत बड़ी बात कह रहे हैं।
गांधी फैमिली गांधी फैमिली जो है वो मालकी नहीं, हुकूमत नहीं छोड़ रही।
आप बहुत आप बहुत बड़ी बड़ी आप बहुत बड़ी बात कह रहे हैं भाऊ। इसका मतलब ये है कि सोनिया गांधी, rahul gandhi या प्रियंका, ये लोग पार्टी की चिंता नहीं कर रहे हैं, पार्टी की जो प्रॉपर्टी है उसकी चिंता कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मैंने सुना है कि देश भर में Congress की कम से कम Congress पार्टी जो है, वो Congress पार्टी जो है उसकी कम से कम पचास हजार करोड़ की प्रॉपर्टीज है। कहाँ कोई प्लॉट होगा, कोई जमीन है, कहाँ बिल्डिंग है, इसकी कीमत पचास हजार कोटी से। अभी मैंने दो तीन साल पहले पढ़ा था कि सिक्सटीज के सिक्सटी सेवन सिक्सटी फाइव ऐसे कभी, जब कामराज चीफ मिनिस्टर थे तमिलनाडु के, उस समय उसको मद्रास बोलते थे, तो उन्होंने मद्रास के चीफ मिनिस्टर थे, तब मद्रास के आउटस्कर्ट्स में, वो अभी उसको चेन्नई बोलते, उसके आउटस्कर्ट्स में बहुत बारीक कुछ बीस पच्चीस एकड़ जमीन पार्टी के लिए खरीदी थी।
जी।
अभी वो तो पार्टी की प्रॉपर्टी बन गई। अभी तमिलनाडु में पार्टी ही नहीं बची है, लेकिन प्रॉपर्टी तो है ना, प्रॉपर्टी है वहां। अब वो जो जमीन थी उस वक्त के मद्रास या चेन्नई के बाहर थी, लेकिन अब तो वो चेन्नई में आ गई है और वो प्राइम लैंड है।
हाँ हाँ।
आप सोचो कि ऐसे बड़ा मेट्रोपॉलिटन सिटी है जिसके मध्यवर्ती एरिया में बीस पच्चीस एकड़ जमीन की कीमत क्या होगी।
जी।
तो उसमें कुछ मॉल वगैरह बनाने के लिए rahul gandhi सोच रहे थे।
बिल्कुल सही।
तो समझ में आई आपके बात कि पार्टी ये धंधा है, वो चले ना चले, लेकिन प्रॉपर्टी की कीमत तो बहुत है ना,
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
प्रॉपर्टी की कीमत बहुत है।
तो इसलिए अभी पार्टी का मतलब क्या होता है, पार्टी में स्टेक होल्डर्स होते हैं, जो वर्किंग कमेटी है या कोई और हाईकमांड है, जो पार्टी का ढांचा है उसमें जितने लोग हैं वो सब उस प्रॉपर्टी के स्टेक होल्डर्स होते हैं। वो जितने अपने आप निकल जाएंगे तो बचेंगे उनकी तो प्रॉपर्टी बनती है। आपको और एक बात बताऊं कि बीच में जो सुब्रमण्यम स्वामी ने केस डाला था नेशनल हेराल्ड का, वो क्या था? अब Congress को कोई डोनेशन देता है तो तो टैक्स फ्री होता है, तो उस तो वो हाँ एक बात होती है कि आपके पास पार्टी करके जो डोनेशन आया वो आप बिजनेस में नहीं लगा सकते, उसका धंधा नहीं कर सकते, पार्टी के लिए खर्चा कर सकते।
जी।
तो उन्होंने उसमें से नब्बे करोड़ निकालकर नेशनल हेराल्ड को दे दिए, एसोसिएटेड जनरल जर्नल नाम की कंपनी है कि भाई ये तो अपना माउथ पीस है, मुखपत्र है, उसके लिए दे दिए थे।
जी। बिल्कुल।
अब वो तो चल नहीं रहा था तो उसको दे दिए। अब वो तो बिजनेस था, फिर वो चला नहीं पा रहे, वो पे बैक नहीं कर रहे, तो अभी क्या करें? तो अभी देखिए Congress के दो वरिष्ठ नेता सोनिया और राहुल थे। एसोसिएट जन, जनरल जो है जर्नल जो है उसके ही भी दो बड़े डायरेक्टर कौन थे? सोनिया और राहुल थे।
बिल्कुल।
तो फिर अगर ए जे एल काम नहीं कर रही है, पैसा वापस नहीं दे रहे, तो करे क्या? तो राहुल और सोनिया ने मिलकर यंग इंडिया नाम की एक कंपनी बनाई और उसने ए जे एल कंपनी खरीद ली पचास लाख में।
<chuckles>
तो एक प्रकार से सोनिया गांधी बोलती है सोनिया गांधी के पास जाकर कि भाई मेरा धंधा नहीं चल रहा है तो मुझे कुछ पैसों की जरूरत है। तो Congress की सोनिया गांधी बोलती है कि नेशनल हेराल्ड सोनिया को मैं नब्बे करोड़ देती हूँ। अब नेशनल करोड़ की सोनिया बोलती है कि भाई मैं वापस नहीं कर कर पा रही, तो बोलती कोई बात नहीं।
जी।
यंग इंडिया सोनिया बोलती है कि मैं तुमको खरीद लेती हूँ। तो आप समझ रहे, अंग्रेजी में अंग्रेजी में कैच ट्वेंटी टू नाम का एक बड़ा भारी करोड़ों में जिसकी खरीद हुई ऐसा किताब है, बड़ा मजाकिया किताब है।
जी।
तो उसमें वो एक, मुझे अभी नाम याद नहीं, तो बोलता है कि मैं बोलता हूँ ये अंडे खरीदता हूँ और मिलिट्री को बेचता हूँ। तो बोले तेरी पोल्ट्री है क्या?
जी।
तो बोलते है मैं नहीं, मेरी पोल्ट्री नहीं है, मैं तो वहां से खरीदता हूँ, कोई शाहदरा है वहीं से खरीदता हूँ।
अच्छा तो शाहदरा में जो है वो कौन है? तो बोला वो तो चौधरी है, उससे लेता हूँ।
<chuckles>
तो चौधरी की पोल्ट्री नहीं, नहीं बोला चौधरी जो है वो कोई और एक रमेश नाम का है, उससे लेता है। ऐसे चार पांच लोग होते। तो वहां तीन पैसे का जो अंडा है वो ये आदमी पच्चीस पैसे को खरीदता है और आर्मी को तेईस पैसे में बेचता है, दो पैसे कम, फिर भी बोलता है प्रॉफिट मिलता है।
जी। जी।
तो बोला ऐसे कैसे प्रॉफिट मिलता है, तुम पच्चीस में तो खरीदते हो और तेईस में तो बेचते हो, तो दो पैसा तो घाटा हो गया। तो बोला बिल्कुल नहीं, एवरीबॉडी is happy, सबको अपना अपना कुछ मिल रहा है। तो बोलता है जो जहां तीन पैसे में अंडा मिलता है तू वहीं से जाके क्यों नहीं खरीदता, तो तुझे बीस पैसे प्रॉफिट हो जाएगा।
जी।
तो बोला मैं उनको नहीं हटा सकता। तो बोला क्यों नहीं हटा सकता? क्योंकि ये सब तो मैं ही हूं, जो अलग अलग नाम मैंने बताया वो तो मैं ही हूं। ये ढंग से ये पार्टी चल रही है, ये सब धंधा चल रहा है, उसी तरीके से यू पी ए गवर्नमेंट चली। अब कभी तो मामला आ गया कि को जो चोकसी है, कौन और है, जो भागे हुए भगोड़े है, उन्होंने तो करोड़ों से बैंकों को लूटा और उनमें से कुछ करोड़ तो इनके फाउंडेशन को दे दिए।
हम्म हम्म।
तो समझ गए कैच ट्वेंटी टू
बिल्कुल बिल्कुल।
कि मैं ही मुझे बेचता हूँ, मैं ही घाटा भी बोलता हूँ, मैं ही प्रॉफिट भी बोलता हूँ। इस ढंग से ये पार्टी चल रही, तो ऐसे ही चलने दो, अगर नहीं चाहिए तो निकल जाओ।
जी जी जी।
तो जितने कम स्टेक होल्डर बचेंगे उतनी जो प्रॉपर्टी है वो फैमिली ओन्ड हो जाती है।
तो कहीं इनका मकसद ये तो नहीं है कि धीरे धीरे सब आउट हो जाएं और बस ये तीन लोग बचे?
बिल्कुल वही तो है, इस वही तो इसलिए जो चला सकते, देखो जो कुछ नहीं कर सकते, एंथनी तो कुछ नहीं कर सकते, वो केरल से चुनकर भी नहीं आ सकते, तो उनको बुलाएंगे, सम्मान करेंगे, हाईकमांड में बिठाएंगे। चिदम्बरम वो तो चुनकर नहीं आ सकते, उनको महाराष्ट्र से राज्यसभा में लाकर बिठाएंगे। सचिन पायलट अगर पार्टी का काम करके एम एल ए चुन के लाता है तो ये नालायक है साला, पार्टी चला रहा है, पार्टी तो डूबा नहीं है। सचिन पायलट सचिन पायलट क्या को ह्यूमिलिएट करने की वजह समझ लो आप,
जी।
वो कुर्सी मांग रहा है इसलिए नहीं उसको ह्यूमिलिएट किया है, वो पार्टी चलाना चाहता है, तो पार्टी जिंदा रख, रखना चाहता है। अगर पार्टी जिंदा रहती है तो भंगार बेचेंगे कैसे? पार्टी को भंगार बनाना है तभी तो बेच सकते हैं।
तो इसलिए जिनको पार्टी चलाना है वो तो गुनहगार बन गए Congress में। अभी जो फ्रस्ट्रेशन ghulam nabi azad को है, kapil sibal को है, वो फ्रस्ट्रेशन आप समझ लो।
जी।
अच्छा, और एक बात बता दूं आपको, ये बोलते हैं कि ये this people they are colluded with B J P,
<laughs>
उनके साथ मिली भगत है। इसका मतलब ये क्या बोल रहे हैं, उनको rahul gandhi को पता नहीं चल रहा वो क्या बोल रहे हैं। अगर ये तेईस लोग लिखते हैं कि भाई पार्टी को फुल टाइम प्रेसिडेंट चाहिए, चुना हुआ अध्यक्ष चाहिए, जो पार्टी चलाए, लीडरशिप करे, पार्टी चलाए, तो पार्टी Congress पार्टी चलनी चाहिए। इसके लिए बीजेपी कुछ एफर्ट कर रही है, ये इनका एलिगेशन है। अब उनका आरोप तो समझ लो, वो बोल रहे हैं कि आपको आगे करके बीजेपी Congress पार्टी चलाना चाहती है, हम तो डुबाना चाहते हैं।
जिंद जिंदा रखना चाहते।
समझे आप?
हम्म हम्म। तो होगा क्या भाऊ इसमें, होना क्या है? क्योंकि लगता नहीं है कि किसी भी तरीके से ये पार्टी पर से अपना वर्चस्व खत्म करेंगे, और ऐसा भी नहीं लगता है कि जो मांग की जा रही है कि भाई आमूल चूल बदलाव होना चाहिए, ब्लॉक लेवल से, जिला अध्यक्ष लेवल से, प्रदेश अध्यक्ष लेवल पे, फिर राष्ट्रीय अध्यक्ष लेवल पे चुनाव होने चाहिए, इक्यावन प्रतिशत वाला अध्यक्ष बनना चाहिए। अभी आ, सुनते हैं कि rahul gandhi ने kapil sibal को, गुलाम नबी को फोन किया, <laughs> आपकी जो समस्याएं हैं, आपने जो मुद्दे उठाए हैं उन पर गौर करेंगे। एक तो मुझे यही समझ में नहीं आता है कि rahul gandhi किस हैसियत से फोन कर रहा है। rahul gandhi अध्यक्ष भी नहीं है, उपाध्यक्ष भी नहीं है, महासचिव भी नहीं है, मतलब संगठन महासचिव भी नहीं है। तो केवल इसलिए कि मैं मालिक हूं इस पार्टी का, इस हैसियत से वो फोन करके कह रहा है कि आपकी समस्याओं का समाधान होगा, पर नियत है नहीं कि समस्याओं का समाधान करें।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि वो उनको बता रहे हैं कि तुम अपनी औकात में रहो, हम जो टुकड़े फेंक रहे हैं उस पर खुश खुश रहो।
जी जी
ये पार्टी क्यों चलाना चाहते हो? पार्टी चलाने की कोई जरूरत है नहीं।
जी जी
अभी देखिए, जिस ढंग से ईस्ट इंडिया कंपनी ने उस समय के जो राजा वगैरह थे, नवाब थे, उनको कैसे खत्म किया। अरे तुम तो राजा रहो ना, तुमको सेना किस लिए चाहिए? क्या था उनका मामला?
कि तुम राजा रहो, नवाब रहो, हमें हमने कहा तो आपको ना बोला है, लेकिन आपको अगर आपकी सुरक्षा ही हमारे हाथ में है तो आप रहो, आपके बाद आपका बेटा नवाब बनेगा, राजा बनेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको किसी से लड़ना ही नहीं है। आप अपनी अपनी तुमको बनाया कि भाई आपको यू पी का Congress प्रेसिडेंट बनाया है, आपको वर्किंग कमेटी का मेंबर बनाया है, और क्या चाहिए आपको, और क्या चाहिए? बाकी तो जो कारोबार है वो तो हम कर रहे हैं। आप वो असल में खुद कारो, कारोबार क्यों चलाना चाहते हो, ऐसा बोला है। आप, आपकी जो तकलीफ क्या है, आप खुद राजा बनने से आप ऐश करो, आप ऐश करो, आपको तो राज्यसभा में बिठाया है, इससे और क्या चाहिए आपको? तो सब तकलीफ जो है वो उस समय से चलती आई है आई है कि पहले जो आखिर में राजा या नवाब क्या होता है, वो तो लड़कर अपनी सल्तनत पैदा करता है, अपना खुद का संस्थान बना देता है। तो अगर लड़ेगा भी नहीं तो ईस्ट इंडिया कंपनी पर, ब्रिटिशों पर निर्भर हो गए, तो उसके बाद वो जो टुकड़े फेंकेंगे उस पर ही उसको जीना है। हाँ, अगर वो लड़ने की कोशिश करेगा, हमने मेरा ख्याल है शतरंज के खिलाड़ी नाम की जो फिल्म आई थी,
जी जी।
तो उसमें जो अवध की स्टोरी लिखी है वो क्या है, ये जो तेईस लोग हैं वो जो बोल रहे हैं वही तो अवध का नवाब करने निकला था, उसको ब्रिटिशों ने खत्म कर दिया था, याद है अपने, वो बड़ी पुरानी उपहार है, वो
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, संजीव कुमार की।
उपन्यास है, उपन्यास कि उस ढंग से Congress हो गई है, इनको ये पूरा करके बेच डालना है, यानी ये सब हो गया तो उनका खरीद करने वाला तो सामने बैठा रॉबर्ट वाड्रा, वो तो प्रॉपर्टी डीलर ही है ना।
हम्म हम्म।
लेकिन जब तक ये प्रॉपर्टी भंगार नहीं हो जाती तब तक तो बेच नहीं सकते। अभी इसमें कुछ और अलग उसके क्या बोलेंगे आप उसको, अलग साइड भी है, वो भी हमको समझ लेनी चाहिए। इतने कोई उठता है, पुस्तक लिखता है, उसी रात जिस दिन ये मामला हो गया था और रफा दफा करने की कोशिश हुई, उसी रात फिर ghulam nabi azad के घर में उस तेईस में से कुछ नेता मिलकर बैठकर बोले भी है, तो इसका मतलब वो मामला खत्म नहीं हुआ है,
जी जी। जी हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। पर जितने लोग इस समय बदलाव की मांग कर रहे हैं या इनके सुर में सुर नहीं मिला रहे हैं, आपको लगता है कि ये लोग अलग पार्टी बनाएंगे, अलग राह लेंगे, कुछ झगड़े टंटे होंगे, या अल्टीमेटली चुप होकर बैठ जाएंगे?
शायद वही कुछ चल रहा है। इसलिए अब देखिए, उस दिन वो मामला रफा दफा कर दिया गया, उसके बाद किसी यू पी के उधर के यू पी के लीडर थे, उन्होंने तंज कसा जितिन प्रसाद पर, याद होगा आपको, जितिन प्रसाद पर, जो जितेंद्र प्रसाद के आ, बेटे हैं, उन पर तोप दागी थी।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ,
अब उसकी दो चार न्यूज कही आ गई, मामला रफा दफा हो गया।
बिल्कुल।
उसके बाद निर्मल खत्री नाम के लीडर है जो,
हाँ, ये थोड़े से टाइम के लिए प्रदेश अध्यक्ष भी बने थे।
हाँ हाँ, तो उन्होंने डायरेक्टली ghulam nabi azad को पार्टी से हकाल दो ऐसी मांग की है।
हम्म।
अब देखिए कि यू पी की प्रभारी कौन है?
जी
priyanka gandhi है, आप समझ रहे हैं।
बिल्कुल।
और इन्होंने मामला कहाँ का निकाला कि जब ये ghulam nabi azad ये यू पी के प्रभारी थे तो इन्हीं के कारण बी एस पी से गठजोड़ हुआ था, बीस पच्चीस साल पहली बात कर रहे, और पार्टी मार खा गई।
छियानवे।
आज निकाल रहे, नरसिंह राव का जमाने का पच्चीस साल तीस साल पहले की बात निकाल रहे।
हम्म हम्म। <laughs>
उसके बाद बोले कि दो हज़ार सत्रह में भी पहले ghulam nabi azad ही प्रभारी थे और उनके दबाव में समाजवादी पार्टी से गठजोड़ हो गया,
जी
तो ये दगाबाज है, इनको पार्टी से हकाल दो। तो कैसे तोपे दाग दाग दी जा रहे कि वो गुस्सा में आए, भड़के और इस्तीफा देकर निकल जाए। ये जो तरीका है वो आप समझ लो कि ये निकल जाए, गुस्से में आकर निकल जाए। तो उसके बाद अपने को चाहिए वो कुत्ता भी आकर आप बिठा सकते हो सी डब्ल्यू सी में, किसी को भी बिठा सकते हैं। तो ये निकल जाए, इसके लिए सब चल रहा है। तो उनको पार्टी चलानी ही नहीं है, पार्टी नहीं चलानी है, तो इसलिए क्योंकि प्रॉपर्टी पर उनका ध्यान है। अब पार्टी बनेगी नहीं, सत्ता में तो आएगी नहीं, तो लड़े क्यों, जो है वो भंगार करके बेच डालेंगे। इसलिए सब अच्छा। मुझे ऐसा अभी देखिए जो खत था, ये खत तो कल परसों लिखा नहीं था, जो न्यूज बाहर आई है तो ये एक महीने पहले लिखा हुआ खत था।
जी
तो वो सी डब्ल्यू सी जो थी होने वाली, उसके तीन चार दिन पहले कैसे खत बाहर आ गया, कैसे बाहर आ गया?
बिल्कुल
तो जानबूझकर वो लीक कर दिया गया। हाँ, तो मैं वो तर्क करना करता हूं हमेशा कि ये किसने लीक किया होगा, उसका तो उसका कोई फायदा हुआ नहीं, जो आजाद या सिब्बल को तो फायदा हुआ नहीं, तो लीक किसने किया?
सही कह रहे हैं। जी जी जी।
तो इसका फायदा मोटिव जिसके पास है, बेनिफिट जिसके पास है, उसके पास लीक करना चाहता है। इसका मतलब यही है कि शायद शायद गांधी फैमिली को पता चल गया है कि ये लोग कुछ इकट्ठा होकर, और जो संजय झा तो बोलते तीन सौ छोटे मोटे लीडर इसमें है, संजय झा बोलता है ना, तो ये लोग स्प्लिट की तैयारी कर रहे।
जी जी। जी।
जैसे पहले हुआ था, इंदिरा जी के जमाने में हुआ था, फिर नरसिंह राव के जमाने में हुआ था, बहुत बार हुआ है Congress स्प्लिट करने की कोशिश, लेकिन इंदिरा जी के जमाने में बड़ी स्प्लिट हुई थी। तो वो स्प्लिट करने से क्या होगा, इस पर ध्यान देना जरूरी है। इनकी ताकत कितनी है, गांधी फैमिली के बिना पार्टी चलेगी या न चलेगी, ये चलता वाहियात है, उसमें कोई दम नहीं। अगर स्प्लिट होती है तो स्प्लिट होने से क्या मतलब निकलता है वो सोचना जरूरी है। उसमें जो टेक्निकलिटीज है, आप अगर मेरा ख्याल उनहत्तर में उनहत्तर में जब पार्टी टूटी थी तो इंदिरा गांधी पार्टी से निकली थी, बाकी की पार्टी और हाईकमांड इकट्ठा थी, लेकिन दोनों पार्टियां जो थी उस समय गाय बछड़ा नाम का उनका चुनाव चिन्ह था, तो चुनाव आयोग के पास मामला गया, उन्होंने दोनों पार्टियों का रिकॉग्निशन निकाल दिया, दोनों को अलग अलग गुट दिखाए, अलग अलग नाम दिए।
जी। बिल्कुल। जी हाँ, जी हाँ।
Congress ओ ऑर्गेनाइजेशन, संगठन Congress बोलते थे, और Congress are, Congress ruling, ऐसी दो पार्टी दिखाई दी थी। फिर इकहत्तर के चुनाव में जब बड़ी भारी मात्रा में इंदिरा जीत गई तो चुनाव आयोग ने मान लिया कि ये असली Congress है। तो स्प्लिट का मतलब आप समझ रहे हैं कि पार्टी की जो मान्यता है वो फ्रीज कर दी जाएगी, तो वो फ्रीज होनी नहीं चाहिए।
<laughs> जी जी। जी जी।
फ्रीज यानी स्प्लिट होने के बजाय ये एक एक करके निकल जाएंगे, तो पार्टी की मान्यता फ्रीज नहीं हो सकती, क्योंकि मामला चुनाव आयोग के पास जाए ही ना।
जी जी जी।
तो ये अगर आज ही उठकर जाएंगे तो उनको रोको, उनको रोकने के लिए छह महीने में चुनाव हो गए पार्टी में, ये बताया गया।
ये चीजें जब Congress के आम कार्यकर्ता, आम नेता समझ जाएंगे कि एक्चुअल में ये फैमिली चाहती क्या है, क्योंकि पार्टी की चिंता तो इनको है नहीं, और कुछ नेता ऐसे हैं जिनको पार्टी की चिंता नहीं है, परिवार की चिंता है, और परिवार को प्रॉपर्टी की चिंता है। तो जब ये आम Congress कार्यकर्ता को और नेताओं को पता लग जाएगी, समझ में आ जाएगी बात, तब क्या हालात पैदा होने वाले हैं भाऊ?
नहीं, वो तो देखिए, अभी जब संजय झा बोलते हैं, जो प्रवक्ता है, उनको पार्टी से निकाल दिया गया है, तो बहुत सारे लोगों को इसका आइडिया आ गया। अभी बात ऐसे कि गांधी फैमिली पार्टी पर निर्भर निर्भर है क्योंकि उनको प्रॉपर्टी चाहिए, लेकिन बाकी के जो कांग्रेसी है वो तो पार्टी पर निर्भर है पार्टी चलने के लिए। जैसे मैंने पहले आपको बोल दिया, मुंबई के mill workers, textile mill workers जो थे, अगर मिल चलेगी तो इनकी रोजी रोटी रहेगी, इसलिए उनको मिल चलानी थी।
जी।
मिल मालिक जो थे वो मिल पर निर्भर थे तो मालिकी के लिए, मालिकाना हक के लिए निर्भर थे। मिल चलने से उनको कुछ नहीं था फायदा, भंगार होने से फायदा। तो इसलिए अलग अलग ढंग से जो देखते हैं तो बहुत सारे Congress लीडर को अभी पता चल गया है कि इनको प्रॉपर्टी चाहिए, इनको पार्टी नहीं चलानी।
जी।
तो उसी इसी कारण से इकट्ठा हुए। और एक बात समझ लो आप कि इसमें अगर सिंबल है जो इनके आज तक सब जटिल से जटिल जो आ, कानून के मामले थे वो सुलझाने वाला तो उस तरफ है, तो उसने कुछ लीगली सोचा होगा, ये आप समझ लो।
<laughs> बिल्कुल
अब वो एक लीगल माइंड है। यहाँ ghulam nabi azad जैसा एक पुराना दिग्गज नेता है जो राजनीति का नेता है, वो इकट्ठा होकर कुछ ऐसा पर्याय निकाल रहे हैं कि हम स्प्लिट करेंगे स्प्लिट करेंगे, और अगर पार्टी पार्टी की मान्यता फ्रीज हो जाती है, रिकॉग्निशन फ्रीज हो जाती है, तो गांधी फैमिली की असली औकात दिखानी पड़ेगी जो इंदिरा जी को दिखानी पड़ी थी।
बिल्कुल।
लेकिन इंदिरा जी उस उसमें पॉपुलैरिटी की इतनी टॉप पर थी, हिमालय हिमालय पर, एवरेस्ट पर थी, उनके लिए वो आसान था, जो राहुल या sonia gandhi प्रियंका के लिए आसान नहीं है।
और अब इसलिए भी आसान नहीं है क्योंकि चुनाव आयोग अब इनकी मुट्ठी का नहीं है।
नहीं है, नहीं। लेकिन अब फिर भी एक तो बात है, लीगली वो मान्यता फ्रीज हो जाएगी, फ्रीज हो जाएगी, इसका मतलब हाथ का पंजा जो है चुनाव चिन्ह वो भी निकल जाएगा, प्रॉपर्टी पर से अधिकार निकल जाएगा। हाँ, आप लोगों के पास चुनकर आओ, जिसको ज्यादा वोट है वो Congress मान लेंगे। तो गांधी फैमिली करके जो गुट है वो कितने वोट पा सकता है, और ये जो एक एक समझो एक एक राज्य के स्टेट के छोटे छोटे नेता है वो अपने स्टेट में तो अपने वोट लेकर आ सकते हैं, ये फर्क है।
सही।
अगर उनके वोट ज्यादा हो गए तो Congress की मान्यता उनको मिल सकती है और प्रॉपर्टी उनके पास चली जाएगी। आप समझ रहे सब?
बिल्कुल बिल्कुल।
तो बिना बिना चुनाव चिन्ह या बिना पार्टी की मान्यता फ्रीज हुए पार्टी में प्रॉपर्टी मिलनी चाहिए। इसलिए ये तरीका चुना गया है कि ये गुस्से में आकर क्षोभ, उनका प्रक्षोभ होकर वो एक एक करके निकल जाए। इनको फालतू का गम, आप ऐसा मत करें, there is a method method in madness, ऐसा आ, मेरा ख्याल है शेक्सपियर बोलते हैं, there is a method in madness. तो आपको लगेगा कि rahul gandhi क्या बकवास कर रहे हैं, बिल्कुल बकवास नहीं है। There is a method in madness.
जी जी जी।
वो ठीक ढंग से इनको उकसा रहे हैं कि गुस्से में आकर निकल जाओ, तो आप निकल गए तो वापस आपको एंट्री मिलना इन पर, इनके मेहरबानी पर है ना। तो पार्टी में रहते हुए स्प्लिट करे, ये शायद ये तेईस लोग लीड कर रहे हैं, या जो संजय झा बोलते हैं तीन सौ से ज्यादा नेता है उसके पीछे। तो ये छोटे छोटे अपने डिस्ट्रिक्ट के नेता रहेंगे, लेकिन उस डिस्ट्रिक्ट में राहुल से ज्यादा वो वोट ला सकते हैं तो पलड़ा उसका भारी हो जाएगा। ये उनको भी मालूम है, इनको भी मालूम। लेकिन इसकी पूरी तैयारी होने तक कुछ होने वाला नहीं। तो ये छह महीने का ट्रुस बन गया।
जी जी।
समझौता ऐसा है कि मैदान में तब उतरेंगे जब पूरी तैयारी होगी। एक बात आप <clears throat> समझ लो कि गहलोत Congress को राजस्थान में वोट नहीं दे सकते जितने पायलट दे सकता है।
बिल्कुल
ज्योतिरादित्य कमलनाथ से ज्यादा पॉपुलर है, दिग्विजय सिंह तो बिल्कुल नहीं है। तो मध्य प्रदेश की हालत आप समझ लो।
बिल्कुल।
महाराष्ट्र में तो ये चुनाव के लिए एक दिन भी आ गए नहीं, एक rahul gandhi एक दिन आ गए नांदेड़ या और कहीं दो मीटिंग लेकर चले गए लास्ट असेंबली इलेक्शन में, फिर भी Congress ने अपने अपनी जगह पर वो जो लीडर है वो अपने अपनी बलबूते पर चुन कर आया। तो तेईस लोगों में ऐसे कितने लोग हैं उस पर Congress किसकी होगी ये निर्भर है, और उसको गांधी फैमिली डरी हुई है। इसलिए मैंने बोला कि जितिन प्रसाद पर ये समझो के समझौते के बाद हमला हुआ है। ghulam nabi azad को निकाल दो, एक्सपेल करो, ये मांग ये समझौते के बाद हुई है। इसका मतलब इनको उकसाया जा रहा है। आज भी kapil sibal चुप नहीं बैठे हैं, उनकी ट्विटर आप फॉलो करते होगे तो आपको पता चलेगा कि ये स्प्लिट की तैयारी हो रही है।
स्प्लिट की तैयारी हो रही। और इनको गांधी फैमिली को डर है कि आज तक हम बताते रहे इंदिरा जी का पोता हो, इंदिरा जी की बहू, ये बोलना ठीक है, आप इंदिरा जी तो है नहीं। इंदिरा जी ने अकेले ने वोटर खींचे थे, इनके पास वोटर खींचने की ताकत नहीं है। प्रियंका थी अमेठी में, राहुल खड़ा था फिर भी हार गया है, बिल्कुल बराबर है ना।
सही,
तो उनको इनकी औकात पता चल गई है।
बिल्कुल
रायबरेली में एक ही एम एल ए चुनकर आई है अदिति सिंह, वो भी बगावत पर उतर आई है। ये तो इनके मेहरबानी से चुनकर नहीं आई है।
बिल्कुल।
तो वोटर जिसके पास जाएगा वो पार्टी लेकर जाएगा और पार्टी के साथ प्रॉपर्टी जाएगी, ये उनकी चिंता है। और अगर आज चुप बैठे तो ये भंगार में पार्टी बेचेंगे, ये दूसरे गुट की चिंता है। इसमें Congress फंसी है आज।
भाव, बहुत धन्यवाद आपका। दर्शकों को बहुत विस्तार से इस जो ये लड़ाई छिड़ी हुई है इसका मूल क्या है वो समझाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद भाव। नमस्कार।